तो hello class 8th students, welcome to Avsar Academics. So chapter 3 synthetic fibres and plastics हम लोग डिस्कस कर रहे थे, जिसमें अब आप लोग थर्ड आपका सिंथेटिक फाइबर जो कि Polyester है उसके बारे में जानेंगे। तो देखिए Polyester और Acrylic दो लिखा है, तो सबसे पहले इस वीडियो में आपको Polyester के बारे में बताया जाएगा। तो Polyester देखिए, Polyester synthetic fibre है, यानी कि मैन मेड फाइबर है। Polyester फाइबर से जो फैब्रिक बनाया जाता है वो फैब्रिक आसानी से रिंकल्ड नहीं होता है, यानी कि उस पर सलवटें नहीं आती हैं। सो ये इसकी खास प्रॉपर्टी है that it does not get wrinkled easily. ये एक यूनिक प्रॉपर्टी के तौर पर आप इसको मान सकते हैं। और क्वेश्चन में भी अगर बाई चांस पूछ लिया जाए कि Polyester की यूनिक प्रॉपर्टी क्या है, तो आप इसकी यूनिक प्रॉपर्टी ये बता सकते हैं कि it does not get wrinkled easily. चूँकि सलवटें आसानी से नहीं पड़ती हैं, इसी वजह से ड्रेस मटेरियल बनाने के लिए इसको सूटेबल समझा जाता है, क्योंकि हम सभी वो ड्रेसेस पहनना चाहते हैं जिन पर सलवटें ना दिखे, खासतौर पर पार्टी वेयर हैवी ड्रेसेस जो होती हैं जिन पर सलवटें ना दिखें। सो इसी वजह से इन सभी को किसकी मदद से बनाया जाता है, Polyester की मदद से बनाया जाता है। इसके बाद आप देखिए टेरिलिन जो है वो एक पॉपुलर Polyester है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि वन एग्जाम्पल ऑफ Polyester, कि कोई Polyester फाइबर का नाम बताइए, so the question is name one polyester fibre. So the fibre is Terylene. Terylene जो है ये एक पॉपुलर Polyester फाइबर है। इसके बाद देखिए it can be drawn into very fine fibres that can be woven like any other yarn. Yarn होता है, आपने काफ़ी सारी रील देखी होंगी, धागे जिन्हें बोला जाता है, जिनसे सिलाई बुनाई कढ़ाई का काम होता है। तो Polyester फाइबर को भी हम या बाकी यार्न की तरह, बाकी फाइबर से तो यार्न एक्सट्रैक्ट होती हैं, कहने का मतलब ये है कि Polyester फाइबर जो हैं ये भी हम इन्हें धागों की फॉर्म में, रेशों की फॉर्म में खींच सकते हैं, एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ये यार्न की तरह बदल जाते हैं, परिवर्तित हो जाते हैं। इसके बाद ये सभी पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए हैं। इसके बाद लास्ट पॉइंट आता है PET is a very common familiar form of polyester. तो देखिए आपने काफ़ी बार सुना होगा घरों में पेट जार्स, पेट बॉटल्स। तो घरों में जो जार्स यूज़ होते हैं जिनमें राइस या शुगर आमतौर पर हम स्टोर करते हैं, हम बॉटल जिसमें पानी स्टोर करते हैं उन्हें पेट जार्स या पेट बॉटल बोला जाता है। तो पेट जो है ये एक काफ़ी फैमिलियर फॉर्म है, जानी मानी फॉर्म है Polyester की।
जो कि बॉटल्स बनाने में काम आती हैं, बर्तन यानी कि यूटेंसिल्स बनाने में काम आते हैं, पेट जार्स आपने सुना होगा, किसी भी चीज़ के ऊपर की फिल्म बनाने में काम आते हैं। ये फिल्म मतलब बॉलीवुड की फिल्म्स नहीं, फिल्म्स मतलब ऊपर का हिस्सा एक तरह से जिसको बोलते हैं, फिल्म्स बनाने में ये काम आती हैं, एक परत बनाने में काम आती हैं। इसके बाद वायर्स बनाने में काफ़ी सारी काम आती हैं, जो पेट हमारा फैमिलियर फॉर्म है Polyester की। इसके बाद काफ़ी बहुत सारे यूज़फुल प्रोडक्ट्स हैं जिनको हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, तो पेट की मदद से वो बनाए जाते हैं। तो इतना तो था आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, लेकिन चूँकि बुक्स में वैरायटी है, एनसीईआरटी से अलग भी काफ़ी बुक्स चलती हैं प्राइवेट पब्लिशंस की, तो आप आगे की जो मैं बात बता रहा हूँ उसको याद रखें ना रखें, बट हाँ आप समझ सकते हैं, ये आपके अंडरस्टैंडिंग की है कि पेट जार्स, पेट बॉटल्स तो हमने सुना है, लेकिन ये पेट होता क्या है जो फैमिलियर फॉर्म है एक Polyester की। तो देखिए पेट की बेसिकली जो फुल फॉर्म होती है वो होती है पॉली इथाइलिन टेरिफ्थेलेट। सो पॉलीइथाइलिन टेरिफ्थेलेट जो है ये पेट की फुल फॉर्म होती है। अब देखिए Polyester पर मैं थोड़ा सा जोर देना चाहूँगा क्योंकि इसमें काफ़ी एक इंटरेस्टिंग बात है जो कि आपको पता होनी चाहिए। देखिए पॉली मतलब होता है न्यूमरस, यानी कि कई सारे। एस्टर जो है ये basically a name of chemical, ये एक केमिकल का नाम है which gives smell to the fruits. Fruits को जो खुशबू देता है जो केमिकल, उसको एस्टर बोला जाता है। एस्टर क्या होता है और डिटेल में कि अगर आपको और जानना है, अभी आपको केवल इतना ही 8th क्लास में जानने योग्य कि ester is a chemical which provide smell to the fruits. Fruits को जो स्मेल प्रोवाइड कराता है, खुशबू आती है ना फलों में से भी, तो वो एस्टर ही होता है जो उनको वो फ्रूटी स्मेल प्रोवाइड कराता है। बाकी एस्टर क्या होता है ये तो आप क्लास टेंथ में पढ़ेंगे, अभी तो 2 साल है आपके करीबन, तो उसके लिए तो आप वेट कीजिए। लेकिन एस्टर एक ऐसा केमिकल है जो कि फ्रूट्स को स्मेल प्रोवाइड कराता है, ये आप अभी जान सकते हैं। जब इस एस्टर केमिकल की पॉली यानी कि न्यूमरस यूनिट्स, मान लीजिए ये एक एस्टर, दो एस्टर, तीसरा एस्टर, चौथा, यानी कि ये न्यूमरस फॉर्म में जब प्रेजेंट होता है और एक एक एस्टर को मिला के जब एक यूनिट बन जाती है इन सब की, तो ये यूनिट Polyester कहलाती है। Polyester means numerous units of a chemical name ester. So it is funny fact या interesting fact about polyester. Full form of PET ये एडिशनल है, आप लर्न करना चाहें तो काफ़ी अच्छी बात है। बाकी जो ब्लैक पेन से लिखा है और जो मेन क्वेश्चन है, यूनिक प्रॉपर्टी Polyester की क्या होती है, ड्रेस मटेरियल बनाने के लिए सुटेबल होता है, Polyester का एक कॉमन एग्जाम्पल दो तो टेरिलिन है। पेट भी एक पॉपुलर फैमिलियर फॉर्म है जो कि बॉटल्स यूटेंसिल्स बनाने में यूज होती हैं, ये भी क्वेश्चन आ सकता है पेट पर से। सो, इन तीन चीज़ों पे आपको बेसिकली फोकस करना है। तो अगर आपको Polyester समझ आ गया है या अभी Polyester में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Polyester को देखने के बाद अब जो हमारा सेकंड इसी में लिखा है Acrylic, अब थोड़ी सी Acrylic की बात कर लेते हैं। तो Polyester के बारे में जानने के बाद जो सेकंड फाइबर है Acrylic है। तो देखिए Acrylic में ज़्यादा कुछ जानने के लिए है नहीं, इतना सा आप रिसेंबल कीजिए कि नेचुरल वुल नेचुरल सोर्सेस से एक्सट्रैक्ट करी जाती है, जैसे कि शीप्स से हो गया, या फिर अगर मैं और डिटेल में जाना चाहूँ तो लद्दाख की जो गॉट्स होती हैं और लद्दाख की जो शीप्स होती हैं, काफ़ी सारी वैरायटी होती है, उनसे एक्सट्रैक्ट होता है। तो बेसिकली नेचुरल वुल जो नेचुरल सोर्सेज से एक्सट्रैक्ट हुई है, इसी की तरह मिलती जुलती एक आर्टिफिशियल वूल जो कि नेचुरल सोर्स से ना एक्सट्रैक्ट होकर केमिकल्स की मदद से बनी है या फिर मैन मेड ढंग से बनी है, that is Acrylic. तो देखिए now a times many sweaters and shawls जो कि हम सर्दियों में वियर करते हैं, पहनते हैं, are actually not made from natural wool. वो सभी नेचुरल वूल से नहीं बने हुए होते हैं, जिसका कारण क्या है, नेचुरल वूल से अगर वो बनेंगे, अगर उनके सोर्सेज नेचुरल होंगे तो ऑब्वियसली उनकी कॉस्ट जो होगी वो हाई होगी, उनके प्राइजेस हाई होंगे, हर कोई उन्हें अफोर्ड नहीं कर पाएगा। ठीक उसी तरह जैसे सिल्क हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाया था तो उसका ऑल्टरनेटिव ढूंढना पड़ा, उसी तरीके से नेचुरल वूल हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। नेचुरल वूल से काफ़ी सारे लोगों को एलर्जी भी होती है स्किन रिलेटेड, तो वो इसलिए उसको पहनना नहीं पसंद करते। इसीलिए समाधान निकला और प्रिपेयर हुआ एक Synthetic Fibre जो कि वूल के जैसा ही दिखा, उसी की मानो कॉपी तैयार हुआ हो एक सिंथेटिक ढंग से, जिसको हमने नाम दिया Acrylic.
सो Acrylic fibre बनकर आया, जो कि वूल जैसा ही दिखता है, टेक्सचर उसके जैसा ही होता है, उसके जैसे गर्मी में भी प्रोवाइड करा देता है, हालांकि कॉस्ट भी उससे कम होती है। सो ये जो होता है इसकी अगर एडवांटेज पे क्वेश्चन कहाँ से बनता है कि एडवांटेज क्या है, Acrylic के फ़ायदे क्या हैं या क्या आपको खास लगा। सो, खास ये है कि ये वूल से सस्ता होता है, चीपर देन वूल, साथ ही साथ available in variety of colours. जो वूल है, ऊन है, वो ज़्यादा कलर की वैरायटी में नहीं आ सकती थी, लेकिन Acrylic जो है ये फाइबर काफ़ी सारे कलर्स की वैरायटी में आया। इसके बाद तो ये तो थी बात Acrylic फाइबर की, जिसको आपने समझा। अगर आपको ये समझ में आ गया हो Polyester और Acrylic, सो देखिए Polyester और Acrylic के साथ जितने भी Synthetic Fibre आपको पढ़ने थे, नायलॉन, रेयॉन, Polyester, Acrylic, इन सभी की स्टडी हो चुकी है। Polyester और Acrylic आपने पढ़ लिया है। अगर Polyester और Acrylic साथ ही साथ सभी Synthetic Fibers की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक कर देना। इस वीडियो में यदि कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बने रहिए आगे की वीडियोस के लिए।